आपका स्वागत है मैं हूँ अजे परताप सिंग और एक बार फिर से हम लेकर आए हैं अखवारों की कुछ सुर्कियां जिनोंने आज पहले पन्ने पर अपनी जगे बनाई है और वो खास खबरें जिने पूरा हिंदुस्तान आज देखना चाहता है तो पहली खबर है के इसम वरधन को सूचना मंत्राले का स्वतंत्र पर वार दिदीगा गया है नैज दिली जच्चपिश खबर में बतायाग केंद्र की मोधी सरकार में सों राथ को किये गए फिर बदल में इस्मृति इरानी से सूचना प्रसारन मंत्राले छीन लिया गया है उनकी जगह पर राज्य वर्धन सिंग्ञ राठोर इस मंत्राले का कार्यभार समालेंगे स्वतंत्र प्रवार उनको दिया गया है और इसमें ये भी बताया गया है कि बिवादों से फिर गमाया अहम मंत्राले खबर में है कि बिवादों में रही इसमृती इरानी का कद फिर से घट गया है ये दूसरा मौका है जब उनसे एक मंत्राले छीना गया है इससे पहले उनके पास में मानव संसाधन विकास मं प्रवार था जो उनसे ले लिया गया था इसमृती ने प्रसार भारती के अध्यक्ष से नियुक्तियों को लेकर हुए बिवाद के बाद स्वायत शासी संस्थक के फंड पर रोक लगा दी थी वेप साइटों के लिए नियमावली बनाने को लेकर भी ये बिवादों में रही थी तो वहीं दूसरी कबर भी नई दिल्ली सही है जिसमें बताया गया है कि मनमोहन सिंग पूर प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग का राष्ट्रपती को एक पत्र लिखकर ये कहना है कि वो कॉंग्रेस को धंका रहे हैं प्रधान मंत्री पर ये आरोप लगाया गया है कि वो समझाये, ख़बर में बताया गया है कि पूर परदान मंदी की शिकायत की है पत्र में कहा गया है कि मोदी ने करनाटक चुनाफ परचार के दोराँ कॉंग्रेस पर हमला करने के लिए अवांचिनीय धमकी भरी और डराने वाली भाशा का इस्तेमाल किया है तो पूर प्रधान मंत्री ने मौजूदा प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी पर ये आरोप लगाया है कि वो करनाटक चुनाब में कॉंग्रेस को धमकाने का काम कर रहे हैं इसमें साफतोर से बताया गया है कि जो मुख्यर बजय है वो ये है कि प्रधान मंत्री जी ने कहा था कि ये मोदी है लेने के देने पड़ जाएंगे और ये वीडियो भी काफी दिन से बाइरल हो रहा है जिसमें बहुत सारे लोग अपनी अलग-अलग राय दे रहे हैं तो ज आप तो आए एक छोटे से ब्रेक का जल्द हाजर होंगे ब्रेक के बाद आप देखते रही है एबीपेस निउस में एक बार फिर से आपका स्वागत है और अब खबर चिकित्सा विभाग से है चिकित्सा अधिकारी के एक हजार पदों पर भरती होने की बात भी अमरुजा में प्रकाशित की गई है इलाबाद से छपी इस खबर में बताया गया है कि उत्तरप्रदेश लोकसिवा आयोग यूपीपी एससी होमेोपैथिक वे आयुरुवेदिक चिकित्सा अधिकारी के करीब एक हजार पदों पर सीधी भरती शुरू होने जा रही है इसके अलाबा तकरीबन सो अन्य पदों पर भी सीधी भरती होगी इसके लिए 18 मई से ओनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी आयोग ने मंगलवार को सीधी भरती के लिए विग्यापन भी जारी कर दिया है तो ये एक बड़ी खबर है कि अब एक हजार चिकित्सा अध भरती होगी जिसमें काफी सारे बच्चों को रोजगार भी मिल जाएगा और इसकी ऑनलाइन प्रक्रिया भी शुरू हो गई है जिसमें आवेदन मांगे जा रहे हैं दूसरी खबर नई दिल्ली से है कि बारवी में यूपी के चार बच्चों समयत साथ लोग सैयुक्त रू इग्जामिनेशन ने बारवी और दस्वी के नतीजे सोंबार को घोशित कर दिये बारवी में साथ चात्र चात्राओं ने 99.5 अंकों के साथ सैयुक्त रूप से टॉप किया है इनमें से चार बच्चे उत्तर प्रदेश के हैं उत्तर प्रदेश के लिए भी बढ़िया खब संख्या सत्तर पहुंच गई है खबर में बताया कि प्रदेश में रविबार की राताई आधी बारिश और बिजली गिरने से मरने वालों की संख्या सत्तर पहुंच गई है सीम योगी आधित्यनाथ ने 24 घंटे में प्रभावित परिवारों को राहत राशी देने के एक सहायता देगी एक और बड़ी खबर है जो नानक मता खटीमा और उद्धम सिंग नगर से एक साथ प्रकाशित हुई है जिसमें बताया गया है कि ट्रक बेन की भिढ़नत में पांच लोगों की मौध हो गई है सभी मृतक रामपूर के रहने वाले हैं और मापूर्णागिरी के दर्शन करके लोट रहे थे खबर में बताया गया है कि नानक मता बाईपास पर सोंबार को मारूती बेन और डंपर में आमने सामने से भढ़न दो गई जिसमें एक ही परिवार के पांच लोगों की मौध हो गई जिससे पूरे परिवार में शोक का माहौल है मृतकों में तीन महिलाएं और एक बच्ची भी शामिल है छे घाये लोगों को खटीमा के नागरिक अस्पताल लाया गया वेन चालक की जबकी आने के चलते ये हाथसा होने की बात कही जा रही है रामपुर्णिवासी 11 लोग ओमिनी वैन यूपी 22 एए 1750 से मापुर्णागिरी के दर्शन करने के लिए जा रही थे की रास्ते में ग्राइवर की जपकी लग गई जिसकी बज़े से मारूती कार डंपर में टकराई जिसमें इन पाच लोगों की मौत हुई है तो वही एक और खबर जो खास दिखाई दे रही है कि मौत का सौधागर कहने वाले हमें ना दे नसीहत भारतिय जन्तापार्टी की तरफ से ये बयान आया है जिसमें कहा गया है कि जो मौत के सौधागर है वो हम लोगों को नसीहत ना दें भाजपा ने कहा कि कॉंग्रेस के शीर सनेता ने PM को मौत का सौधागर जहर की खेती करने वाले जैसे कई आपत्ती जनक शब्द कहे हैं अब वही कॉंग्रेस हमें मर्यादा का पाठ पड़ा रही है तो भाजपा की तरफ से ये भी एक एहम बयान आया है क्योंकि पूर प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग ने रास्ट्रपती को चिठी लिखकर प्रधान मंत्री पर धमकाने का आरोप लगाया है तो वहीं भाजपा की तरफ से आये इस बयान से ऐसा लगता है मानो भाजपा ने पलटवार किया हो जिसमें साफ तोर पर कहा गया है कि मौत का सौधागर जिन लोगों ने कहा है वो लोग हम लोगों को नसीयत ना दे तो फिलाल के लिए इतना ही इसी के साथ अजे प्रताप सिंग को दीजे इजाज़त नमस्कार